हेलो चिल्रेंड आज हम बेटा और से और तक जो हमने किया है उसका अभ्यास करेंगे आज मैं आपको करके नहीं दिखाऊंगी बताऊंगी आपको खुद को करना है अपने कौपे में ठीक है यह क्या है चित्र को अक्षर से मिलाओ पहला चित्र किसका है ए से एडी हमको यह बीच में जो अक्षर लिखे हुए बिटा इसमें से ए ढूंडना है और उससे मिलान करना है इसमें ए कहाँ है आप ढूंडनेंगे और उसको मिलाओंगे ठीक है एडी से नीचे किसका चित्र है ऐसे एनक आप ए ढूंडनेंगे अक्षर में से और उसको मिलाओंगे ठीक है आपके दाइने है आपकी तरफ सबसे उपर किसका चित्र है औरत का राइट हैंड साइड में सबसे उपर औरत का औरत किससे होती है और से ओ कहाँ पर है हमको ढूंडना है और उसे मिलान करना है ठीक है उससे नीचे ओसे ओ और डूंडेंगे और उससे मिलाएंगे ओखली को ठीक है सब से नीचे कौन सा चित्र है अंग से अंगूर तो आप इसमें अंग ढूंडेंगे और उससे मिलाएंगे इसको बिटा आप अपनी कॉपी में चित्र बनाएंगे और मिलान करेंगे ठीक है इससे आगे और से अह तक को हम क्या बोलते हैं स्वर करते हैं तो आप स्वर को आपको पूरा करना है जिस क्रम में स्वर आता है उस क्रम में आपको लिखना है सबसे उपर क्या लिखा है हमारा ओ ओ के बाद क्या आता है आ तो आप जो खाली जगह है उसमें आप आ लिखेंगे ठीक है उससे आगे E E के आगे क्या आता है E हाँ तो आप खाली जग जग दिये उसमें क्या लिखेंगे बड़ी E ठीक है पट्या उससे आगे क्या दिये है हमारा U उसे उल्लू उसे उल्लू को बात क्या आता है हमारा जग दिये उसमें क्या आएगा उन बड़ाओ आगे क्या है हमारा रीसे रिशी ठीक है पटा दूसरी लाइन में देखेंगे रीसे रिशी के बाद क्या आता है एसे एडी एसे एडी के बाद क्या आता है खाली जग़े दिये उसमें क्या वरेंगे ऐसे एनक ऐसे एनक हमान नहीं दिये तो उसमें हम लिखेंगे ऐसे एनक उसके बाद हमारा क्या है? ओसे ओकली जो हमें दिया हुआ है ओसे ओकली के बाद क्या आता है? ओसे ओरत तो आप जो जगह दिये हुई है उसमें आप ओ लिखेंगे ठीक है? और से औरत के बाद अंग से अंगूर और अंग से अंगूर के बाद में क्या आता है हमारा अहाँ खाली ठीक है इस तरह से हमको और से अहाँ तक पूरा करना है यह बिटा अप अपनी कॉपी में साफ साफ अच्छे से लिखेंगे राइटिंग साफ करके लिखेंगे ठीके यही हमारा आज हमवर्क है ओके थैंक यू बटा